तो आज अपन पढ़ेंगे Calculation of No.sigma and Pi Bond कि एक compound दिया हो आपने को उसके अंदर कित्य नमबर of sigma bond है और कित्य नमबर of Pi Bonds है प्लस आज अपन ये भी देखेंगे कि कैसे questions आते हैं competitive exams के अंदर और board exams के अंदर और जित्वे exam होते हैं इस topic के उपर based तो सबसे बहुते हैं कि अपने पास अगर दिया है C singular bond C ये कहा उसके अंदर क्या होता है एक सिंगमा बोंड और इक पाई बोंड दरसेल होता कि है कि ये कि सिंगमा बोंड इसे सिंगमा बोंड है ये किसके एकपल होता है एक sigma bond प्लस इसके अंदर क्या होता है pi electron cloud above the plane और pi electron cloud below the plane तो ये अपने पास devil bond किसके एक एक बोल होगा एक sigma bond और एक pi bond अब बात करते है c triple bond c जो होता है तो c triple bond c होता है उसमें क्या होता है c triple bond c के अंदर there is one sigma bond and there are two pi bonds तो triple bond is equal to क्या होगा one sigma bond and two pi bonds अब बात करते हुआपन कि जो CH होता है ये क्या है c और ये क्या है h तो जो CH होता है उसमें क्या होता है कि CH के अंदर एक single bond है तो ये single bond के इसके एक एकवाल होगा one single bond is equals to sigma bond तो अपना conclusion क्या है कि single bond के अंदर कितने sigma bond होगा one sigma double bond के अंदर किते sigma होंगे 2 sigma क्या ये सही बात है नहीं तो double bond के अंदर क्या होगा 1 sigma और 1 pi अब बात करते है triple bond के अंदर क्या होगा triple bond के अंदर 1 sigma bond होगा और 2 pi bonds होगे और अगर अपने पास single bond फिर से तो उसमें क्या होगा 1 sigma अब बात करते हैं अपने एक्जाम्पल्स की तो एक्जाम्पल्स के अंदर क्या अपने पास C single bond C इसमें क्या होगा? एक सिगमा C double bond C इसमें क्या होगा? एक सिगमा एक पाई C triple bond C इसमें क्या होगा? एक सिगमा और दो पाई बाई बात करते हैं एक और example की, की CH के अंदर क्या होगा single bond है, मतलब 1 sigma तो यह अपन ने model के इसाब से भी देख लिया, और इसको 2D के उपर भी देख लिया, अब बात करते हैं अपन कुछ questions की, की competitive exams के अंदर कैसे questions frame होते हैं, तो सबसे पहला question क्या है अपना की calculate number of sigma and pi bond respectively क्या question है, calculate तो अपना question है, calculate number of sigma and pi bond respectively, और इसके चार option है, यह आपकी screen पे तो यह है इस question की चार option, और किसके अंदर number of sigma and pi bond calculate करना है, उसका जो diagram दिया हुआ है, question के अंदर वो है यह, तो अपने क्या calculate करना है, अपने को benzonitrile या sinobenzene के अंदर, sigma और pi bond calculate करना है, कि कितने number of sigma and pi bond है, इस जो benzonitrile के अंदर, या sinobenzene के अंदर तो basically जो इसके approach होती है, सोल करने की वो क्या होती है, अपने को सबसे पहले, question देखते ही, इसके अंदर sigma bond count नहीं करना है अपने को इस question को देखते ही, सबसे पहले, इसके अंदर pi bond count करना है, क्योंकि अपने को जो भी यहाँ पे दियावा होगा diagram, किसी भी compound का उसके अंदर, हमीशे अपने को देखना है, कि यहाँ पे क्या sigma bond जादा है, या pi bond जादा है, तो जो भी कम number के अंदर होगा, अपने को उसको calculate करना है तो अपने को यहाँ पे दिख रहा है, easily, कि यहाँ पे pi bond का number कम है as compared to sigma bond, तो सबसे पहले अपने को यहाँ पे क्या calculate करना है, pi bond क्योंकि यहाँ पे क्या देरख है, sigma and pi bond respectively respectively का मतलब क्या है कि सबसे पहले यहां पर sigma bond का number है उसके बाद यहां पर pi bond का number है तो सबसे पहले अपने को क्या calculate करना है pi bond इस benzon nitrile या कोई भी अपने को compound दे रखा उसके अंदर तो अपने को देखना है इसको एक सिगमा और एक पाई होता है, तो अपने को सबसे पहले का कैलकुलेट करना है, पाई बॉन्ट, तो एक पाई बॉन्ट, दो पाई बॉन्ट, तीन पाई बॉन्ट, और वन ट्रिपल बॉन्ट इक्वल्स टू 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 पाई बॉन्ट, तो तीन चार पाँच, तो टोटल न जो है अपने पास जिस भी option के अंदर 5 है वो सिरफ एक option है जो अपना option number 3 है उसके अंदर के है pi bond का number 5 तो अपने को यहाद देखने से वालूम पड़ेगा कि option कौन सा होगा 3rd बट अगर आपके पास ओ टाइम बज़े के question solve करने के लिए तो अपने यहाँ पर easily sigma bond का number भी calculate कर लेंगे तो अब देखने हैं अपने को sigma bond का number तो सबसे पहले जो भी अपने को compound दिया है उसको क्या कर लो expand कर लो यहाँ पर मैंने इसको already expand कर लिया अगर आपको condensed form में दे रखा है तो उसको क्या कर लो expand कर लो first rule second rule उसके बाद सबसे पहले अपने को pi bond का number calculate करना है third rule उसके बाद अपने को time बज़के question solve करने के अंदर अगर आपके पास time है time limit नहीं है exam के अंदर जो कि ऐसा होता नहीं है time limit हमेशा होती है exam के अंदर अगर time limit नहीं है time बज़के अपने पास अगर आपको practice करनी है question solve करने की तो आप sigma bond में count कर सकते हो यह देखने के लिए cross check करने के लिए कि आपने क्या question को सही कर रहा है या गल्द कर रहा है अब अपने इसके अंदर sigma bond के number count करेंगे तो sigma bond के number count करते हैं 1 sigma 2 sigma 3 sigma 4 5 और 6 6 sigma 7 8 9 10 11 12 और एक triple bond के अंदर 1 sigma 2 pi तो यहाँ पर क्या हो गया 1 sigma तो 13 sigma तो अपने को मालूम पढ़िगा कि option number 3 क्या है एकदम correct option है अब बात करतें next question की तो अपना question number 2 जो है न वो थोड़ा सा अलग type का है तो question number 2 क्या है कि number of pi bond electrons count करने है अपने को electrons count करने है pi bond के अंदर किते electrons होते है तो आपको यह बात यहाद रखने है कि एक bond के अंदर जो एक bond का formation होता है वो किते electron से होता है 2 electron से तो अपने को यह यहाद रखने है कि single bond जो होगा उसके अंदर क्या होगा एक electron इस atom का एक electron इस atom का तो total number of electron कित्ते होगे इस bond के अंदर 2 electrons तो हमेशा याद रखने आपको कि pi bond के अंदर 2 electrons होते हैं या एक sigma bond के अंदर 2 electrons होते हैं तो अब अपन count करेंगे number of pi bond electrons क्योंकि जो question आता है जो अगले type का question है वो कहा है कि calculate number of pi bond electron तो अपना question आपके screen पर यह रहा तो अपने को पूछर का calculate number of pi bond electron is this compound के अंदर तो calculate number of pi bond electron in this compound तो इस compound के अंदर pi bond electron कितने है तो सबसे पहले अपने को देखना है कि इसके अंदर pi bond कितने है तो 1 pi bond, 2 pi bond 3 pi bond, 4 pi bond क्योंकि अपने को पता है कि जब single bond का formation होता है उसके अंदर कोई भी pi bond नहीं होता अगर double bond का formation होता है उसके अंदर 1 pi bond होता है 1 sigma bond होता है अगर triple bond का formation है तो उसके अंदर 1 sigma bond और 2 pi bond तो यहाँ पर सारे double bond है तो अपने को देखना है कि इसके अंदर कितने pi bond होगे तो चार pi bond के अंदर किते electrons होंगे? 8 electrons, तो 8 electrons क्या हो गया? इसका answer हो गया. अब बात करते हैं एक और question की, कि calculate number of pi bond electron in benzene, तो अपने को पता कि benzene के अंदर किते number of अपने पास pi bond होते हैं, तो 1, 2, 3, 3 pi bond हैं आपे अपने पास, कि double bond हैं यहांपे कितने हैं? इस बैंजीन के अंदर कितने हैं इस बैंजीन के अंदर हैं, अब बात करते हैं एक और question की, जो कि AIMS में आएगा है, वो किस type of question है? assertion reason का, तो उस question के अंदर assertion है अपने पास, तो अपने पास assertion है इस question के अंदर, कि जो अपने पास यहांपे, कि यहांपे buta-1, 3, di-in जो दे रखा है, is a planar molecule, तो क्या assertion सही है? चलो देखते हैं, तो planar molecule दे रखा है, कि जो buta-1, 3, di-in है, तो अपने को देखना है, कि इसका hybridization क्या होता है, हर carbon का, तो इस carbon hybridization is sp2, इसका hybridization is sp2, इसका भी hybridization is sp2, इसका hybridization is sp2, तो हर carbon का hybridization यहांपे sp2 है, जिससे क्या मालूम पढ़ता है, कि यह planar molecule है, तो यहांपे assertion क्या है true, अब बात करते हैं, अगर इसका reason correct होता, तो वो reason क्या होना चीए था, तो अपने को देखना है कि, buta-13-dian is a planar molecule, तो इसका reason जो है, वो correct क्या होना चीए था, reason होना चीए था, कि यहांपे, each carbon in buta-13-dian is sp2 hybridized, अगर यह reason होता, तो यह क्या होता, assertion का correct explanation होता, but reason क्या है यहांपे, it has 9 sigma and 2 pi bond, यह option तो correct है, reason इसका correct explanation नहीं है, but reason की statement क्या है true, क्योंकि इसके अंदर 2 pi bond है, और अपने count करते है sigma bond, तो 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 sigma bond तो है इसके अंदर, और 2 pi bond भी है इसके अंदर, तो यह reason की statement true है, but reason इस assertion का correct explanation नहीं है, इसलिए यहांपे option क्योंसा चाहेगा, second, तो क्योंकि second option जो होता है, इसके अंदर, वो क्या होता है, कि assertion is true and reason is true, but reason is not the correct explanation of assertion, और first option क्या होता है, assertion is true and reason is true, and reason is the correct explanation of assertion, और third option क्या होता है, assertion is true and reason is not true, and D option क्या होता है कि इसके अंदर जो assertion is not true and reason to fit कैसे true होगा तो अपन बात करते हैं इसके अंदर option को तो होता है second option जो option क्या है कि assertion जो अपने को statement दे रखी है वो true तो है but इसका reason जो है वो assertion का correct explanation नहीं है क्योंकि यहां पर reason अदर correct होता तो reason क्या होता है कि यह planar क्यों है planar इसलिए है क्योंकि इसके अंदर हर carbon का habitation का है as to do अगर यह reason होता तो option जाता first but यहां पर option क्या है it has 9 sigma and 2 pi bond इसलिए यह statement true है but इसका correct explanation नहीं है assertion का इसलिए आपने पास second option तो अगर आज अपने जो पड़ा calculation of number of sigma and pi bond and pi bond electrons और इसकी सारे examples देखे और जो कृषिन आया है aims के अंदर और other exams के अंदर तो अगर आपको यह video पसंद आई है then don't forget to like this video and अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो इस चैनल को subscribe करना बेलकुल ना बोले and इस वीडियो को share करे and don't forget to leave a comment and thanks for watching Upadhyay Chemistry